Afghanistan versus New Zealand test match रद्द हो चुका है। जी हाँ, बिना गेंद फेंके कोई टेस्ट मैच भारत में ही नहीं बल्कि एशिया में रद्द हुआ है। जी हाँ, ये बड़ी सोचने वाली बात है। अभी तक सिर्फ सात ही मुकाबले बिना गेंद फेंके रद्द हुए थे टेस्ट क्रिकेट में और ये आठवां मौका है जब ऐसा हुआ है। जी हाँ, इसी के बारे में बात करते हैं और ये जानने की कोशिश करेंगे कि इसका गुनहगार कौन है। जी हाँ, आप देखना शुरू कर चुके हैं Vicky Cricky और मैं हूं विकास गौड़। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड की टीम के बीच 9 से 13 सितंबर तक ग्रेटर नोएडा के क्रिकेट स्टेडियम में एकमात्र टेस्ट मैच खेला जाना था। ये मुकाबला दोनों ही टीमों के लिए खास था, खासकर अफगानिस्तान के लिए ऐतिहासिक था। लेकिन ये मुकाबला बिना गेंद फेंके तो एक दूर की बात रही कि गेंद नहीं फेंकी गई, इसमें toss तक नहीं हुआ। जी हाँ, तो ये सबसे बड़ा सवाल रहेगा और सबसे ज्यादा नुकसान जो हुआ है इससे न्यूजीलैंड की टीम को हुआ है, क्योंकि न्यूजीलैंड को 18 सितंबर से श्रीलंका के खिलाफ टेस्ट सीरीज खेलनी है। उस टेस्ट सीरीज की तैयारी न्यूजीलैंड की टीम ने चाहा था कि अफगानिस्तान के खिलाफ कर लें, लेकिन अफगानिस्तान के खिलाफ टेस्ट सीरीज जो खेली जानी थी एक मैच, वो रद्द हो गया। न तो खिलाड़ी मैदान पर उतर सके और ना ही उनको किसी भी तरह की कोई प्रैक्टिस मिल सकी है। तो ये न्यूजीलैंड के लिए एक बड़ा झटका है। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी जो कमी रही है वो Afghanistan cricket बोर्ड की रही है। जी हाँ, Afghanistan cricket बोर्ड पहले भी इस स्टेडियम में मुकाबले खेल चुका है, लेकिन यहाँ देखने वाली बात ये थी कि ये मानसून का टाइम है भारत में, खासकर उत्तर भारत में, तो यहाँ इस तरह की परेशानी आपको आने वाली थी। आप इसके लिए तैयारी नहीं थे। आप टेस्ट मैच आयोजित करने वाले हैं, एक टीम आपके सामने न्यूजीलैंड है, आप चाहेंगे कि न्यूजीलैंड को अच्छी सुविधाएं दी जाएं, क्योंकि आप पहली बार न्यूजीलैंड को होस्ट कर रहे हैं, खासकर टेस्ट सीरीज पहली बार दोनों के बीच खेली जा रही थी, लेकिन आप उसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे। ग्राउंड लेवल पर आपकी तैयारी पहले ही दिन दिख गई थी, जब बारिश नहीं थी लेकिन फिर भी पिछली रात आई और पहले बारिश आई, उसका खामियाजा भुगतना पड़ा। ना तो toss हुआ, कई बार इंस्पेक्शन हुआ, कई पैचेज उस ग्राउंड में थे जहां पर कभी पंखा लगाया गया, कभी घास बिछाई गई दूसरी जगह से लाके, कभी वहां पर टेंट का सामान भी यूज किया गया कि कहीं पिच और मैदान को सही कर लिया जाए ताकि मैच शुरू हो जाए। लेकिन जैसा कहा कि बिल्कुल तैयार नहीं था Afghanistan cricket बोर्ड, ना तो उनके पास ग्राउंड्समैन अच्छे थे। ग्राउंड्समैन भी क्या, एक रिपोर्ट में दावा किया गया था कि नोएडा में एक लेबर चौक है, वहां से मजदूर लाए गए थे और उनसे काम कराया गया था स्टेडियम में। तो ये आप सोच सकते हैं कि अफगानिस्तान इसके लिए कितना तैयार था। एक और हैरान करने वाली बात ये थी Afghanistan cricket बोर्ड की ओर से कि जो केटर्स थे वो खाना बना रहे थे, वो वॉशरूम में बर्तन धुल रहे थे। जी हाँ, तो ये इस तरह की चीजें आप इंटरनेशनल क्रिकेट में देखोगे तो बहुत गंदा लगता है। हालांकि ये एक अलग मसला रहा, लेकिन ये हाइजीन से जुड़ा है तो मसला दूर नहीं किया जा सकता और इसमें Afghanistan cricket बोर्ड को दोष देना होगा, क्योंकि वो जब तैयार नहीं थे तो बीसीसीआई, यूपीसीए मतलब उत्तर प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन की मदद ले सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं ली। Afghanistan cricket बोर्ड चाहता तो यहाँ बीसीसीआई से रिक्वेस्ट कर सकता था, लेकिन जब पूरा निकल चुका था उनके हाथ से तब उन्होंने यूपीसीए और डीडीसीए की मदद ली। डीडीसीए ने कुछ कवर्स भिजवाए वहां, लेकिन वो कवर्स भी ज्यादा नहीं थे, तो इस वजह से, क्योंकि डीडीसीए की ऑलरेडी दिल्ली प्रीमियर लीग चल रही थी तो वो वैसे ही कवर्स जल्दी मुहैया नहीं कराने वाले थे। हालांकि वहां रिक्वेस्ट ही देर से पहुंची तो वो कुछ कर भी नहीं सकते थे। यूपीसीए से बाद में मदद ली गई और उनसे सुपर शॉपर मंगाए गए ताकि पानी को सोखा जा सके, लेकिन ग्राउंड का जो ड्रेनेज सिस्टम था वो बहुत ही ज्यादा खराब था। बीसीसीआई इस ग्राउंड को 2016-17 में ही बैन कर चुकी है, यहाँ कोई भी सस्पेंड हो चुका है ये स्टेडियम, कोई भी मैच नहीं हो सकता, ना घरेलू ना इंटरनेशनल। लेकिन अफगानिस्तान ने इसी ग्राउंड को चुना। अफगानिस्तान के पास दो और मौके थे कि वो कानपुर जैसे स्टेडियम को भी चुन सकते थे, लेकिन उन्होंने ये स्टेडियम इसलिए भी चुना ग्रेटर नोएडा का क्योंकि ये दिल्ली से पास है, तो आने जाने में कोई परेशानी नहीं होगी, और यही टीम उन पर भारी पड़ गया Afghanistan cricket बोर्ड पर। Afghanistan cricket बोर्ड की यहाँ आलोचना जरूर बनती है, क्योंकि आप इतनी बड़ी टीम को होस्ट कर रहे हैं और वो भी अपना मैदान नहीं है, दूसरों का मैदान है, उसको आ, आपको मिला हुआ है, तो वहां कम से कम ऐसी चीज मुहैया कराई जाए और ऐसी सुविधाएं दी जाएं या फिर मदद ली जाए तो कम से कम मैच स्टार्ट हो सके, मैच आयोजित हो सके, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। दोस्तों आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले एक और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। धन्यवाद, जय हिंद।